अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन घंटी को दबाना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने घर पे जो सोलर सिस्टम लगाएंगे, अगर आप लगाना चाहते हैं सोलर सिस्टम अपने घर पे तो कितने वाट का लें और कितने एम्पियर की बैटरी लें, कौन सा इन्वर्टर लें जो कि सोलर के लिए सही होगा, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको हम पूरी डिटेल देंगे और इसका इंस्टॉलेशन कैसे करना है इसके बारे में भी जानकारी आपको पूरी मिलेगी। दोस्तों, कितने वाट का कितने एम्पियर का पूरा कैलकुलेशन करके मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, तो पूरी वीडियो में बने रहें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या-क्या यहाँ पे ध्यान देने वाली बातें हैं, इन सारी चीज़ों को आपको देख लेना है। अगर आप एक सोलर सिस्टम लगाने जा रहे हैं तो ये सारी बातों को आप अपने ध्यान में रखें। दोस्तों, अगर आप कोई उपकरण जो चलाना है आपके घर पे, उसका लोड कितना है, सबसे पहले आपको इसका कैलकुलेशन करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात आपकी है दोस्तों कि अगर आपको सिर्फ दिन में इस्तेमाल करना है तो उसका अलग सिस्टम लगेगा, और अगर रात में इस्तेमाल करना है दिन और रात में तो उसका अलग सिस्टम लगेगा। दोस्तों, अगर आपको आ, सोलर का यूज़ करना है तो उसके लिए भी आपको सोलर की क्वांटिटी और बैटरी भी देखनी होगी, और अगर सोलर बिजली दोनों यूज़ करेंगे तो उसके लिए आपकी अलग क्वांटिटी होगी solar panel की। सोलर के लिए कौन सा इन्वर्टर अच्छा रहेगा, सोलर के लिए कौन सी बैटरी लगती है, सी टेन या सी ट्वेंटी, इसके बारे में बात करेंगे। बैटरी कितने एम्पियर की लगाना है और पैनल को किस एंगल पे खड़ा करना है जिससे चार्जिंग करंट आपको सही मिले। आइए दोस्तों, कैलकुलेशन करके दिखाते हैं। मान लीजिए हमें अपने घर पे 300 वाट के लिए सोलर सिस्टम लगाना है, तो उसके लिए आपको हमें निकालना पड़ेगा कितने एम्पियर का हमको यहाँ पे करंट की आवश्यकता है। तो इसका फार्मूला है दोस्तों, एम्पियर बराबर वाट्स भागे वोल्ट्स। इसको निकालने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, एम्पियर निकालने के लिए हमें यहाँ पे 300 वाट का लोड डालना है और सिस्टम चलाना है जो कि 12 वोल्ट पे। तो इसको हम 300 को 12 से भाग कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे हमें जो मिला है 25 मिला है, इसका मतलब हमें 25 एम्पियर करंट की आवश्यकता है 300 वाट सिस्टम चलाने के लिए, 25 एम्पियर 12 वोल्ट की। अब हमें बैटरी बैकअप के बारे में जानना है दोस्तों, तो आइए हम आपको बैटरी बैकअप का भी कैलकुलेशन करके दिखाते हैं। दोस्तों आइए अब हम बैटरी का कैलकुलेशन करके दिखाते हैं, क्योंकि ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि हमें बैटरी कितने एम्पियर की लगानी होती है उसके बारे में जानते हैं। तो इसका फार्मूला है दोस्तों, टोटल जो है आपका लोड और उसके बाद उसको गुणा कर देते हैं हम कितने घंटे हमको बैकअप लेना है, और उसको फिर भाग कर देते हैं बैटरी के वोल्टेज से। दोस्तों मान लीजिए हमको 300 वाट का यहाँ पे लोड चलाना था और जो बैकअप टाइम है 8 घंटे हमको चलाना था, और 12 वोल्ट से हम जब इसको भाग देते हैं तो दोस्तों यहाँ पे 200 आता है। इसका मतलब कि 200 एच की हमको यहाँ पे बैटरी लगेगी।
और एक बात आपको और ध्यान देने वाली बात है कि सोलर के लिए जो सबसे अच्छी बैटरी होती है सी टेन होती है। इसको ख़रीदते समय आप सी टेन और सी ट्वेंटी दो बैटरियाँ आती हैं, इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। दोस्तों, बैटरी का जो चार्ज करने का करंट होता है वो बैटरी का करंट का टोटल जो है एम्पियर का दसवां भाग से उसको चार्ज करते हैं। यानी कि अगर 200 एम्पियर की बैटरी है तो उसको चार्ज करने के लिए हम 10 से भाग करेंगे, यानी कि 20 एम्पियर के करंट से जब हम बैटरी को चार्ज करेंगे तो ये अच्छी तरीके से चार्ज होगी। अब आइए, ये कैलकुलेशन मैंने कर लिया। अब हम कैलकुलेशन करेंगे सोलर एनर्जी की, क्योंकि अब इसके लिए हमको कितने वाट का solar panel चाहिए इस बारे में भी हम कैलकुलेशन करके आपको दिखाते हैं। इसका फार्मूला जो दोस्तों है कैलकुलेशन का, इसको भी आप देख लें। दोस्तों, यहाँ पे हमको 25 एम्पियर का लोड चलाना था और 20 एम्पियर की 20 एम्पियर से आपको बैटरी चार्ज करनी थी, यानी टोटल हमको 45 एम्पियर करंट की आवश्यकता है। अब टोटल 45 एम्पियर करंट के लिए हमको कितने वाट का पैनल लगाना है, इसका भी कैलकुलेशन बहुत ज़रूरी है। तो आइए हम इसको कैलकुलेशन करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों, इसका फार्मूला है वाट। वाट से हम क्या करते हैं, वाट बराबर क्या होता है दोस्तों, एम्पियर गुणे वोल्ट। तो दोस्तों, इसका फार्मूला यही है। तो हमको कितने वाट निकालने हैं, इसके लिए हमें क्या करना होगा, टोटल हमको 45 एम्पियर की करंट ज़रूरी है, क्योंकि हमको 25 एम्पियर लोड चलाना है, 20 एम्पियर से बैटरी चार्ज करनी है। और ये कि सोलर का करंट जो होता है ये लोड सर्किट पे 14 वोल्ट के आसपास होता है, तो इसको हम चौदह वोल्ट से इसको हम गुणा कर देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे गुणा करने के बाद जो हमको कैलकुलेशन मिला वो 630 वाट का मिला। इसका मतलब दोस्तों हमको 630 वाट के पैनल लगाने हैं। दोस्तों, हमें कितने एम्पियर की बैटरी चाहिए इसका कैलकुलेशन हमने कर लिया, और कितने एम्पियर करंट चाहिए इसका भी कैलकुलेशन हमने कर लिया। अब हम कैलकुलेशन इसको करेंगे कि हमको कितने पैनल की आवश्यकता है, उसके बाद पैनल को किस ढंग से लगाना है, उसका लगाने का सही एंगल क्या है। उसके बाद ये बताते हैं कि हमको पैनल कितने वाट का और किस एंगल पे खड़ा करना है। दोस्तों, सबसे मेनली जो होता है ये आपको देखना है, पैनल का एंगल जो होता है वो किस एंगल पे खड़ा करना होता है, क्योंकि दोस्तों उल्टा सीधा करके लोग पैनल लगा देते हैं, उससे चार्जिंग करंट पूरी अच्छी तरीके से नहीं आता है। और इसके कनेक्शन के बारे में हम समझेंगे, इसको कनेक्शन किस तरीके से करना है। दोस्तों, बने रहिए पूरी वीडियो में, आगे हम आपसे डिस्कस करेंगे इस विषय पे पैनल का जो है सही एंगल क्या है, उसको किस तरीके से खड़ा करना होता है जिससे हमें करंट एम्पियर पूरा मिले, और उसमें किस गेज की तार लगानी ज़रूरी होती है। दोस्तों, आइए जानते हैं solar panel किस एंगल पे खड़ा करना चाहिए। दोस्तों, जिस ध्रुव में हम लोग रहते हैं, इंडिया कंट्री एशिया में, वहाँ पे पैनल लगाने का जो आपका सही तरीका है वो दोस्तों आप जान लीजिए, ध्यान में बैठा लें, 30 डिग्री पे आपका पैनल खड़ा होना चाहिए, 30 डिग्री का एंगल होना चाहिए पैनल में। दोस्तों, कुछ लोग क्या करते हैं, 45 डिग्री पे लगा देते हैं, 90 डिग्री पे लगा देते हैं, 180 डिग्री पे लगा देते हैं, तो वो पैनल आपका पूरी तरीके से करंट नहीं दे पाता है। सही जो तरीका लगाने का है वो आपका दोस्तों ध्यान रहे, थर्टी डिग्री, तीस डिग्री पे solar panel लगाएँ। दोस्तों, इसके बाद हमें जानना क्या है, आइए उसके बारे में हम आपसे डिस्कस करते हैं। पैनल का मेनली सारी चीज़ों के हमने आपको बता दिया है। यहाँ पे हमें देखना है इसका कनेक्शन कैसे कैसे करना होता है। पैरेलल होता है, सीरीज होता है, कई पैनल्स एक साथ जोड़ने होते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हमको पैरेलल में जोड़ना है क्योंकि हम 12 वोल्ट सिस्टम पे काम कर रहे हैं। पैरेलल और सीरीज के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। आज हमें जो डिस्कशन करना है वो 12 वोल्ट सिस्टम पे करना है, इसलिए मैं आपको 12 वोल्ट सिस्टम के बारे में पूरी जानकारी बता रहा हूँ। दोस्तों, पैरेलल और सीरीज की वीडियो हम नेक्स्ट टाइम में आपको ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों, इसको पैरेलल में जोड़ लेना है। सारे पैनल्स के जो आपके प्लस प्लस के कनेक्शन है वो एक में कर लेने हैं, माइनस माइनस के एक में कर लेने हैं। इसको कहते हैं पैरेलल कनेक्शन। अगर आप 12 वोल्ट की बैटरी के साथ इसको लगाते हैं या 12 वोल्ट का सिस्टम लगाने जा रहे हैं तो आपको इस तरीके का कनेक्शन करना होगा, क्योंकि आपका जो पैनल होता है वो 12 वोल्ट का पैनल डेढ़ डेढ़ सौ वाट का लगाते हैं, सौ सौ वाट का, तो ये 12 वोल्ट का पैनल आपका हो जाएगा। इसमें तार कौन सी लगानी होती है इसके बारे में भी समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर मान लीजिए आप 400 वाट का पैनल लगाते हैं तो यहाँ पे आप कम से कम जो है छः स्क्वायर एम एम गेज की कॉपर की तार मल्टी स्टर्न वायर होती है उसको ही लगाएं, तभी ये सिस्टम अच्छा काम करेगा। दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको बताया जैसा कि एम्पियर निकालने के बारे में बता दिया, लोड के बारे में बता दिया, पैनल्स के बारे में बता दिया। अब यहाँ पे मैंने बताया था आपको कि 630 वाट का मेरा कैलकुलेशन बन रहा है, तो आप 150 वाट के चार पैनल लगा सकते हैं, 600 वाट बन जाता है, या उसके अबव भी लगा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे इन्वर्टर कौन सा लगाना है इस बात पे भी हमें ध्यान देना है। तो दोस्तों, याद रखें, हमेशा कभी छोटा इन्वर्टर ना लगाएं, क्योंकि इन फ्यूचर आप पैनल अगर बढ़ाना चाहते हैं तो पैनल बढ़ा भी सकते हैं, इसलिए कम से कम 1150 बी ए का इन्वर्टर इस सिस्टम के साथ लगाएं। दोस्तों, उम्मीद है कि हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।